नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सारे लोग? आशा करते हैं कि हम जो जहाँ पर भी हैं ठीक है, अच्छे हैं। आ, मैं थोड़ी सी नासाज हूँ अभी। <laughs> लेकिन आप लोगों के लिए आज मैं लेके आई हूँ फिर से बंदर। <laughs> बंदर की दूसरी पर्व। अच्छा लग रहा था ये कहानी आप लोगों के साथ साझा करने के लिए। अभी ये नासाज तबीयत तबीयत में। चलो शुरू करते हैं। फिर से मिली श्रोता, कहानी बोली टैं Nanhe insan ki nanhi kahani, लेखिका श्रीमती Bani Patra. कहानी का शीर्षक है बानूर, यानी कि वंदर, बांदर बंदर, <laughs> यानी कि बंदर। और आज हम पढ़ने पढ़ने जा रहे हैं द्वितीय पर्व। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला बंदर। तो पहले खंड में, इसी के पहले खंड में छोट छोटो मानुष जीवन कथा में कहा गया है, वहाँ पर हम जान से जान चुके हैं कि टैंटा लोग एक किराए के मकान में रहते थे शादी के बाद, है ना, टैंटा की शादी के बाद। तो वहाँ से आ, दूसरे जगह पे वो लोग ज़मीन खरीद के अपने मकान बना आ, बना चुके हैं और अब उस आ, मकान में टैंटा लोग रहते हैं। वहाँ जहाँ पर आप वास है वहाँ पर ही आस है, आस मतलब आशा है। तो आशा पूर्ति के लिए भाई चाहिए अन्न, वस्त्र और शिक्षा और फलाना फलाना बहुत कुछ है ना। तो अन्न बोले तो सिर्फ और सिर्फ चावल को नहीं बोल रही हैं टाटा यहाँ पर, वो कई कोई सा भी खाने के सामग्री, कोई सा भी खाने की सामग्री के बारे में वो बोल रही है। तो एक दिन छुट्टी के दिन है, सुबह सुबह ब्रेकफास्ट के लिए अणु के पिताजी सोचे कि गर्मा गर्म गर्मा गर्म ब्रेड लेके आते हैं, क्योंकि एक बहुत ही विख्यात बेकरी है उनके घर के ठीक सामने ही। तो सामने बोले तो थोड़ा पास ही। तो अणु के पिताजी गए वहाँ पर, वहाँ से अच्छा खासा ब्रेड लेके आ गए। तो अणु की माँ मतलब टैंटा कहने लगी, हैं सिर्फ हाफ पाउंड ब्रेड लेके आए हो? तो अणु के पिताजी बोले, नहीं नहीं, और एक हाफ पाउंड था। है तो कहाँ गया वो? जब मैं बेकरी से लेके आ, आ रहा था तो आते आते जस्ट घर के सामने से एक हनुमान आए। हनुमान तो नहीं, चलो ऐसे बोलते, एक बंदर आया, पीछे से हाथ पकड़ा और सुंदर से मेरे दाहिने हाथ को बाएं हाथ से पकड़ के मेरे दाहिने हाथ का जो हाफ़ पाउंड पावरोटी <laughs> हाफ़ पाउंड जो ब्रेड था, वो बहुत ही सुलझा हुआ बंदर की तरह लेके चला गया। और ये वाले हाथ का लिया नहीं? नहीं, बिल्कुल नहीं लिया। उसको ज़रूरत नहीं थी, इसलिए नहीं लिया। टैटा यही कंक्लूजन निकाली और फिर बोलने लगी हाँ उसकी जितना ज़रूरत थी वो उतना ही लेके भाग गई या भाग गया जो भी है। लेकिन लेकिन ये तो सोचो, सबको दिखा दिखा के लाने की क्या ज़रूरत है? जैसे दिखा दिखा के ला रहे थे, वैसे ही उसने भी देख देख के लेके चला गया। और सोचो कि वो और कुछ किया नहीं, है ना? तो ये जो जितना ज़रूरत है उतना ही लेना है और सब कुछ दिखा दिखा के ले, नहीं लेके आना है। भाई बैग होता है, बैग में करके भर के लेके आना होता है, ये शिक्षा बंदर ने दिया आज, है ना? धन्यवाद बंदर। <laughs> अणु की माँ तो ऐसे बोलने लगी और अनु तो क्या ही उसका कंक्लूजन निकाली, उसको बहुत मज़ा आया तो वो बोलने लगे, हे हे, बाबा का <laughs> ब्रेड लेके चला गया बंदर। तो ये सारे बातों में दूसरे बंदर की कहानी बोलने लगे टैटा के पिताजी। कहने लगे कि तब वो लोग गाँव में रहते थे और वो बहुत छोटे से थे। तो वो भी एक छोटा सा नन्हा इंसान था थे तो वो आ, वो बंदरों से तब बहुत डरते थे। वैसे अभी तो वो बंदर से नहीं डरते। तो अणु माँ अणु की माँ टैटा ने टिप्पणी की है बंदर तो पीछे से आके पकड़ के लेके गया है आपसे। सामने से अगर आता तो तब देखते कितना साहस है आप में हैं? तो फिर क्या हुआ? तो अनु के पिताजी बोले रुको रुको पहले ये बात को मुझे ख़त्म करने दो। तो हुआ यूँ कि उन लोगों ने गए उधर आ, मुझे मेरी माँ ने मेरी माँ ने मतलब अनु के दादी ने ने अनु के पिताजी को बोले कि बेटा कुछ सामान है लेके आ जा तो उसके कारण से वो पैसा दे दिए उनको। नन्हा सा इंसान था वो छोटे से अपने नन्हे नन्हे हाथों में जो भी पैसा था वो मुट्ठी भेज के लेके आ जा रहे थे। ये डर से कि भाई सामने से अगर दिखेगा तो बंदर लोग ले लेंगे क्योंकि उनके गाँव में खूब सारे बंदर लोग रहते थे और हनुमान भी रहते थे मतलब बड़े बंदर। हम्म तो आ, वो आ, वो ऐसे ही नन्हा सा इंसान टुकुर टुकुर जा रहा था जाते जाते अचानक से उसे समझ में आया कि एक उसके ही जैसे उनके ही जैसे एक नन्हा सा बंदर आया उसके हाथों को धर दबोचा और खोल दिया और ये बेचारा डर के मारे हाथ खोल दिया। अब ये छोटा सा बंदर ये सोचने लगा ये इसके हाथ में तो कोई खाना है नहीं तो बहुत विरक्त होकर वो चला गया।
तो अणु की माँ बोली कि बाप रे, उस समय वो नन्हा सा आ, क्या बोलूँ, आपको, आपके हाथों को वो बंदर कुछ किया नहीं, ये ये बहुत बड़ी बात है। बोल के उन्होंने फिर से बोला, धन्यवाद बंदर। <laughs> तो आज की कहानी से हम लोग क्या सीखे? एक, जितना ज़रूरत है उतना लियो। दूसरा, भैया सब कुछ फ्लैश करके जाने की ज़रूरत है क्या? बैग नाम की चीज़ होती है, उसमें डालो और लेके चलो। <laughs> तो आज के लिए यहाँ तक ही। चलो खुश रहना, ठीक से रहना, सीज़न चेंज हो रही है, तबीयत ख़राब हो सकती है जैसे मेरी हो चुकी है। तो आशा करते हैं कि जल्दी जल्दी ठीक हो जाएँगे, आप भी जल्दी जल्दी अच्छे से रहना, ठीक है ना? चलो टाटा।